नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS और मैं हूं आपके साथ निधि उपाध्याय। तो वहीं खबरों की शुरुआत करते हैं। समाजवादी पार्टी के नेता Azam Khan को एक और मामले में बड़ी राहत मिली है। साल 2014 में उत्तर प्रदेश के रामपुर में हुए कार्यक्रम में आतंकवादी संगठनों से फंडिंग वाली बात पर मामले में कोर्ट से राहत मिली है। कोर्ट ने मामले को सही तथ्यों के अनुरूप न पाते हुए खारिज कर दिया है। और साथ ही आपको बता दें, मुरादाबाद की स्पेशल MP-MLA कोर्ट में परिवाद दायर किया गया था। समाजवादी पार्टी के प्रमुख akhileshyadav के बाद अब बसपा सुप्रीमो मायावती ने भी उत्तर प्रदेश सरकार पर निशाना साधा है और कानून व्यवस्था को लेकर सवाल उठाए हैं। रामनवमी के दौरान मध्य प्रदेश के खरगोन में हिंसा की घटनाओं के अलावा राजस्थान और गुजरात में घटनाओं का जिक्र करते हुए बसपा प्रमुख मायावती ने देश में कानून व्यवस्था को लेकर सवाल खड़े किए हैं और उन्होंने बीजेपी और कांग्रेस पर निशाना साधा है। इसी बीच उन्होंने उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था पर भी सवाल उठाए हैं। मायावती ने कहा कि उत्तर प्रदेश में भी कानून व्यवस्था और अपराध नियंत्रण के नाम पर सरकार पुलिस और न्यायपालिका को नजरअंदाज करने का काम कर रही है। छत्तीसगढ़ में अब सार्वजनिक स्थानों पर मास्क नहीं पहनने पर जुर्माना नहीं लगेगा। कोरोना संक्रमण के कम मामले आने से राज्य सरकार ने यह फैसला लिया है। और साथ ही बता दें कि जनसंपर्क विभाग के अधिकारियों ने बताया कि राज्य सरकार ने सार्वजनिक स्थानों पर मास्क नहीं पहनने पर पाँच सौ रुपए के जुर्माने को भी हटा दिया है। रामनवमी पर मध्य प्रदेश के खरगोन में हुई हिंसा पर किए गए अपने ट्वीट से कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह मुश्किल में फंस गए हैं। उनके खिलाफ होशंगाबाद में एफआईआर दर्ज हुई है। और साथ ही बता दें कि कांग्रेस नेता और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने एक ट्वीट किया था और एक फोटो शेयर की थी जिसमें खरगोन में भड़की हिंसा के बारे में बताया गया था, लेकिन बाद में उसे हटा दिया गया। और इस पर बीजेपी ने दिग्विजय सिंह पर जानबूझकर सांप्रदायिक हिंसा भड़काने का आरोप लगाया और उनके ट्विटर अकाउंट ब्लॉक करने की भी मांग की है। भागलपुर के बांका जिले के धनकुंड थाना की पुलिस पर ग्रामीणों ने अवैध वसूली करने का आरोप लगाया है और इसी बीच आम जनता और पुलिस में काफी नोकझोंक भी हुई, तो वहीं पुलिस अधिकारियों से आम जनता सवाल करने लगी है। ग्रामीणों के विरोध के बाद सभी पुलिसकर्मी जनता से माफी मांग रहे थे। बताया जा रहा है कि इस क्षेत्र में कोयला और बालू का अवैध कारोबार धड़ल्ले से चल रहा है, इसे लेकर पुलिस वसूली करती है, लेकिन इस बार जनता ने अपना पावर दिखा ही दिया। ग्रामीणों का कहना है कि पुलिस अवैध वसूली करती है, जिसको लेकर वे लोग काफी परेशान रहते हैं। कहा यह भी जा रहा है कि इससे पहले भी धौरैया थाने की पुलिस अवैध वसूली करते पकड़ी गई थी। भागलपुर के बरारी थाना क्षेत्र में 26 साल की एक महिला का उसके ही पति ने गला रेत कर हत्या कर दी। इसका खुलासा पुलिस ने 12 घंटे के अंदर ही कर दिया है। हत्या में प्रयोग किए गए हथियार के साथ आरोपी पति को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस ने जब महिला के पति से पूछताछ की तो उसने हत्याकांड की सारी घटना को बता दिया। पति को अपनी पत्नी पर शक था कि वह कई अन्य लोगों से मोबाइल पर बात करती है। इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए TNP NEWS. नमस्कार।